कोई भी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट का सबसे बड़ा दुश्मन होता है हीट, यानी कि Overheating. फिर चाहे दोस्तों वो आपके CCTV का DVR हो, कोई इंटरनेट मॉडेम हो या फिर कोई ऐसा खास मेडिकल इक्विपमेंट हो, गर्मी से ये सारी चीज़ों की लाइफ काफ़ी कम हो जाती है। तो दोस्तों ये जो है मेरे CCTV का DVR है जो कि चौबीसों घंटे ऑन रहता है और मैंने यहाँ पे एक थर्मल प्रोब लगा के इसके टेम्परेचर को लेना समझा और आप देखिए दोस्तों जो टेम्परेचर है ये छप्पन डिग्री के ऊपर आ चुका है। और ये जो टेम्परेचर है दोस्तों ये सिर्फ इसके बॉडी का टेम्परेचर है, अंदर के कंपोनेंट्स का जो टेम्परेचर है वो इससे भी थोड़ा सा ऊपर होगा। तो क्या किया जाए, आइए बात करते हैं। मैंने ऑलरेडी इस DVR को थोड़ा सा वेंटिलेशन एंड एयर सर्कुलेशन देने के लिए इस तरह की जालीनुमा चीज़ के ऊपर इसको सेट किया है, लेकिन दोस्तों लगता है कि ये जो वेंटिलेशन है ये इनफ नहीं है और हमारे जो DVR है इसका टेम्परेचर बढ़ते ही जा रहा है। बातों बातों में ही जो टेम्परेचर है वो सत्तावन डिग्री पहुंच चुका है। इस तरह के Laptop Cooling Pads आपको बड़े ही आसानी से ऑनलाइन मिल जाएंगे। इस चीज़ को मैंने काफ़ी समय पहले अमेज़ॉन से मंगवाया था। आपको इस चीज़ का अफिलिएट बाइंग लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट के अंदर मिल जाएगा। इस DVR को हमने लैपटॉप कूलिंग स्टैंड के ऊपर इस तरह से सेट कर दिया, साथ में इसके कैमरे का पावर सप्लाई भी आ गया, मतलब दोनों की कूलिंग एक ही फ़ैन से हो जाएगी। आप इसी तरह से आपका मॉडेम वगैरह भी इसके ऊपर रख के उसको ठंडा करके उसकी लाइफ को बढ़ा सकते हैं। अब ये जो कूलिंग फ़ैन होता है ये यूएसबी पावर्ड होता है और लकीली हमारे DVR के अंदर यहाँ पे यूएसबी पोर्ट उपलब्ध था जो आसानी से इस फ़ैन को पावर दे देता है। और दोस्तों देखते ही देखते हमारा जो DVR छप्पन डिग्री सत्तावन डिग्री के गर्मी के ऊपर उबल रहा था वो 40 डिग्री पे के ऊपर आ गया है। मतलब एक बहुत ही बड़ा टेम्परेचर ड्रॉप हमको देखने को मिला है। दोस्तों इस गाइड को फॉलो करके आप किसी भी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट की लाइफ बढ़ा सकते हैं। और इसी तरह के बेहतरीन टिप्स एंड ट्रिक्स देखने के लिए आपके स्क्रीन के ऊपर जो इन्फॉर्मेटिव वीडियो के थंबनेल आएंगे उनके ऊपर क्लिक करके आप डायरेक्टली उन वीडियोस के ऊपर जंप कर सकते हैं और आज कुछ नया सीख सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही guys, take care and have a nice day.